तो hello guys, welcome back to my channel Krishna YT। तो चलिए फर्स्ट स्टोरी के ऊपर चलते हैं जो कि है dhruv rathi के बारे में। तो गाइस यहाँ पे String करके एक यूट्यूब चैनल है जिन्होंने dhruv rathi को एक्सपोज करते हुए एक वीडियो बनाया है एंड साथ ही साथ रिहाना एंड ग्रेटा ने जो ट्वीट किया था फार्मर प्रोटेस्ट को लेके उनको भी एक्सपोज किया है कि उन्होंने पैसे लेकर वो ट्वीट किए थे। तो गाइस सीन कुछ ऐसा है कि String के चैनल पे जब ये वाली वीडियो अपलोड हुई जहां पे उन्होंने रिहाना, ग्रेटा और dhruv rathi को एक्सपोज किया था, उसके लगभग ग्यारह या बारह घंटे बाद वो वाली वीडियो यूट्यूब से टर्मिनेट हो गई। अगर अभी आप उनके वीडियो पे जाओगे तो आपको कुछ ये लिखा मिलेगा कि this video has been removed for violating YouTube's policy on harassment and bullying. Basically इस वीडियो में ये था गाइस, मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। इन्होंने अपने वीडियोस में रिहाना को एक्सपोज करते हुए बताया था कि इन्होंने जो ट्वीट किया था फार्मर प्रोटेस्ट को लेके वो पैसे लेकर किया था और इन्होंने अपनी वीडियोस में एक प्रूफ दिया था जिसका नाम है टूल किट। अगर आपको टूल किट नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि ये एक डॉक्यूमेंट है जहां पे उस डॉक्यूमेंट में सब कुछ लिखा है कि आपको कहाँ पे कौन सा ट्वीट डालना है, कौन सा हैशटैग यूज करना है। तो रिहाना ने जल्दीबाजी में ये वाला टूल किट को अपने ट्विटर अकाउंट पे ट्वीट कर दिया एंड इस ट्वीट को करने के पांच मिनट बाद उन्होंने ये वाला ट्वीट को डिलीट मार दिया एंड इसी ट्वीट की वजह से वो एक्सपोज भी हो गई। ये वाले टॉपिक को मैंने अपने पिछली वीडियो में भी कवर किया था, अगर आपने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर लिंक है, आप जाके देख लेना। और उन्होंने dhruv rathi को एक्सपोज करते हुए कुछ ये कहा था कि ये बंदा लगभग हर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाता है, जैसे कि अर्नब गोस्वामी का जब व्हाट्सएप चैट लीक हुआ था तब उसने छह छह वीडियो बनाई थी। अभी जो उत्तराखंड में ग्लेशियर हुआ उसके ऊपर भी वीडियो बनाई एंड किसान प्रोटेस्ट के ऊपर भी इसने वीडियो बनाई। लेकिन जब रिहाना का ट्वीट एक्सपोज हुआ तब इसने कोई वीडियो नहीं बनाया। इससे ये पता चलता है कि इसने भी पैसे लिए होंगे। और उन्होंने अपने वीडियोस की स्टार्टिंग में ही बोला था कि इस वीडियो के बाद अगर कुछ उनको होता है तो उसके जिम्मेदार dhruv rathi होंगे।
Namaskaram. After this video, my life will be in danger. I don't know whether I'll be alive or dead. But if I'm dead, then these are the people who will be responsible for that. Saket Gokhale, Barkha Dutt, Mohammed Zubair, Dhruv Rathee, media houses like Alt News, News Laundry, The Wire, Scroll, Quint, Caravan India, News Minute, India Spend, Outlook India, Pari Network, and the Congress Party. I just want my country to be safe. And if these people are not put in jail and their companies are not shut down, then there will be only one person and the one party to be blamed. That is PM Narendra Modi and BJP. Welcome to String, and here is the biggest ever expose of the Greta Toolkit incident.
तो गाइस मुझे तो ये लगता है कि इस वीडियो को बहुत सारे लोगों ने रिपोर्ट किया होगा, इसी वजह से ये वीडियो यूट्यूब से डिलीट हो गई है। तो आप लोग का क्या ओपिनियन है dhruv rathi के बारे में, मुझे नीचे comment सेक्शन में जरूर बताना। तो चलिए अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं जो कि है ट्रिगर्ड इंसान के बारे में। तो गाइस यहाँ पे ट्रिगर्ड इंसान का एड्रेस लीक हो गया है और उनके एड्रेस को तीन सौ रुपए में बेचा जा रहा है। तो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे कुछ ये वाली स्टोरीज को पोस्ट किया।
गाइस रात के डेढ़ बज रहे हैं एंड मुझे सीरियसली अभी एक ऐसी बात पता चली है जिसको मतलब सुन के मैं काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो चुका हूँ। सो, कुछ लोग जिनको मेरा एड्रेस पता चल गया है, कोई आस पड़ोस में रहते हैं या फिर अ, किसी भी तरीके से जिनको मेरा एड्रेस पता चल गया, मुझे सुनने में आया कि उनमें से कुछ लोग मेरा एड्रेस बेच रहे हैं आगे, ये बोल के कि मैंने उनको परमिशन दी है कि वो पैसे के बदले में मेरा एड्रेस सेल कर सकते हैं। अब किसी ने मेरे को ये स्क्रीनशॉट भेजा है कि आप क्या सच में पैसे मांग रहे हो, तो कितना चार्ज करूं? तीन सौ, लेकिन बस एफपी वालों को सेल करना और दो सौ उसको जो उसे सेल करेगा। मतलब मेरे साथ चैट का फेक स्क्रीनशॉट कि मैंने बोला है कि आप तीन सौ रुपए में मेरा एड्रेस बेच दो। लेकिन यहां पे मैं आपको डिफरेंस दिखाना चाहूंगा। ये मेरा असली आईडी है ट्रिगर्ड इंसान वाला, और ये ट्रिगर्ड इंसान फेक आईडी है। अब ऑब्वियसली डिफरेंस कैसे है, यहां पे जो आप टी देख रहे हो वो स्मॉल है, यहाँ पे कैपिटल टी है। यहाँ पे ट्रिगर्ड इंसान में कोई स्पेस नहीं है, यहाँ पे ट्रिगर्ड इंसान में स्पेस है। तो दिस इज ऑब्वियसली एक एडिटेड स्क्रीनशॉट बनाया है किसी ने मेरे साथ फेक चैट का कि मैं उनसे पैसे मांग रहा हूं, जिनका मैं नाम ऑब्वियसली रिवील अभी नहीं करना चाहता। अगर वो सॉरी बोल दे एंड फ्यूचर में ऐसी तुम यार फालतूगिरी ना करो तो ठीक है, वरना सीरियसली ये एक क्राइम है। एंड I don't know मुझे आगे इसके क्या करना चाहिए। कसम से रात के डेढ़ बजे मैं सोने जा रहा था और ये देख के सदमे में चला गया हूं मैं यार, because this is like defamation, क्योंकि आ, आप बेसिकली ये फेक न्यूज फैला रहे हो कि निश्चय अपना खुद का एड्रेस रिवील करने के लिए, बेचने के लिए पैसे ले रहा है, तीन सौ रुपए में एड्रेस बेच रहा है अपना। अबे प्राइवेसी के बारे में कुछ सुना है तुमने? मेरे घर के बाहर कोई गोली लेके आके खड़ा हो जाएगा तीन सौ रुपए में, भाई एड्रेस ले लो मेरा। मैं, मैं, मेरा दिमाग खराब है क्या? मैं क्यों किसी को अपना एड्रेस दूंगा यार? इंडिया के बाहर एड्रेस बेचना, नंबर बेचना, this is considered as a crime. यहां पे इतना सीरियसली नहीं लिया जाता प्राइवेसी लीक को। ओ भाई, एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपको बाय चांस मेरा फोन नंबर या मेरा एड्रेस पता चल गया है तो उसको अपने तक ही रखें, कृपया कर उसको सबको ना बेचे। और एटलीस्ट ये तो मत बोले कि मैं पैसे ले रहा हूं वो आपको, मतलब वो आगे बेचने के लिए। कसम से वो वाला मीम याद आ रहा है मेरे को, साला ये दुख खत्म काहे नहीं हो रहा है बे, एक टेंशन जाती नहीं है, कुछ और कुछ और कुछ और कुछ और। अरे बस भाई, नहीं चाहिए मेरे को ये फालतू की टेंशन है। रोज रोज नियॉन मैन, न्यूज बॉय और दिनेश टॉक्स की वीडियो का थंबनेल टाइटल में नहीं आना है मेरे को। <laughs> तीन सौ रुपए में एड्रेस बेच रहा हूं, आ जाओ भाई मेरे घर के बाहर बंदूक लेके आ जाओ, तीन सौ रुपए में एड्रेस दे रहा हूं मैं अपना। मेरा दिमाग खराब है यार। एंड आप लोग भी प्लीज ये देखिए, ये ओरिजिनल है, छोटा टी छोटा I no space Pat Carry Ashish बीबी, तुम्हारा कोई भी फेवरेट क्रिएटर हो, कोई कभी भी अपना एड्रेस बेचने नहीं वाला, एटलीस्ट तीन सौ रुपए में तो बिल्कुल भी नहीं। नहीं मतलब कितने भी पैसे हो यार, कोई अपना एड्रेस क्यों बेचेगा, बिकॉज प्राइवेसी मैन।
तो चलिए अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं जो कि है कैरी मिनाटी के बारे में। तो गाइस यहाँ पे कैरी मिनाटी ने अपनी नई वीडियो का अपडेट देते हुए कुछ ये कहा।
थोड़ा हो
भाई बिग बॉस रोस्ट का क्या सीन है, लव यू ब्रो।
भाई बन रहे हैं, काम कर रहे हैं, उस पर टेंशन मत लो।
रेडी हो जा भाई, रेडी गरीब रेडी हो जा।
जब रेडी हो जाएगी तब वो आ जाएगी, ठीक है।
मैं तो रेडी हूँ, गरीब रेडी नहीं है, गरीब बेंच।
मैं रेडी नहीं हूँ, मैं किया था, सॉरी।
मेरे पास कोई डेट नहीं है देने को, मेरे पास कोई तारीख नहीं है, मेरे पास कोई अप्रोक्सीमेट टाइम नहीं है कि कब आएगी, मेरे पास कुछ भी नहीं है देने को, पर जब आएगी हम डाल देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो गाइस आज की वीडियो में तो बस इतना ही। अभी तो आगे से कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं आ रही है, बट जैसे ही आती है मैं आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूंगा। तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। एंड गाइस अगर आपके पास भी कोई अच्छी न्यूज़ आती है तो आप मुझे उसे न्यूज़ सबमिशन में भेज सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। एंड आप में से जो भी मेरे पास न्यूज़ सबमिट करेगा मैं उसको क्रेडिट भी दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आल्सो पिन comment में। So thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।